Hello everyone, welcome to academic career. Academic career में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Tally ERP 9 का जो आपका कोर्स चल रहा है उसमें हम कैपिटल्स की जर्नल एंट्रीज कैसे करेंगे उसके बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। थ्योरेटिकल बेस में कुछ एंट्रीज आपको बता चुकी हूँ। आज हम प्रैक्टिकल बेस यानी कि Tally ERP 9 पे प्रैक्टिकली करके देखेंगे। ओके, तो अमित सन्स लिमिटेड के नाम की ये मैंने कंपनी ओपन कर रखी है। यहाँ पे आप ये ओपन कर लीजिएगा। आपने भी जो लेजर लिस्ट मैंने आपको बनाना बताई थी वो कंप्लीट करके ही टैली को एक कंपनी क्रिएट करिएगा। अब यहाँ पे अकाउंट इन्फॉर्मेशंस में आपको मैं ग्रुप बनाना बता चुकी हूँ, लेजर्स भी बता चुकी हूँ, ग्रुप ऑलरेडी बने होते हैं। इन्वेंट्री इन्फॉर्मेशंस में ग्रुप यूनिट आइटम्स भी बता चुकी हूँ। अकाउंटिंग वाउचर्स पर आते हैं। यहाँ पे अकाउंटिंग वाउचर्स में हम क्या करते हैं, जर्नल एंट्रीज करते हैं। जर्नल एंट्रीज में जो वाउचर्स होते हैं उनके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहला आता है एफ फोर कॉन्ट्रा। कॉन्ट्रा में हम बैंक से रिलेटेड एंट्रीज करते हैं। जब भी आप बैंक में कोई भी डिपॉजिट करते हैं अमाउंट या विथड्रॉ करते हैं तो हम कॉन्ट्रा वाउचर्स में करते हैं। ओके, फिर आता है एफ आई पेमेंट, यानी कि जब आप कोई भी पेमेंट करते हो, कमीशन पेड, रेंट पेड, किसी भी चीज़ का आपके पास से कैश जा रहा होता है तो वो पेमेंट वाउचर्स में होती है। पास कैश आ रहा होता है जैसे कमीशन रिसीव, डिस्काउंट रिसीव या सैलरी रिसीव, कोई भी कैश आपके पास आ रहा है तो वो आपकी रिसीव वाउचर्स में होगी। ओके, सेल्स एंड परचेस को छोड़ के। नेक्स्ट हम बात करते हैं F seven journal. Journal vouchers में जिसमें वाई और टू में कैश नहीं होता वो आपकी जर्नल वाउचर्स में होती है, ये आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एफ एट सेल्स। सेल्स मतलब क्या होता है, जब आप कोई भी गुड्स को सेल्स करते हो कैश में या क्रेडिट में तो आपका वो सेल्स वाउचर्स में होती है। फिर आता है एफ नाइन परचेस। परचेस यानी कि कोई भी गुड्स जब आप परचेस करते हो तो वो आपका परचेस वाउचर्स में एंट्री होती है। डेबिट नोट और क्रेडिट नोट के बारे में हम आगे डिस्कशन करेंगे। अभी सिर्फ मैंने वाउचर्स आपको बताए हैं। यहाँ पे वाउचर्स की एंट्री कैसे करोगे ये मैंने आपको बताया, तो यही चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप सीखनी है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा जिससे आपको वीडियोस का लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे यहाँ पे मैं एंट्री करने से पहले कुछ क्वेश्चंस आपके लिए लेके आई हूँ, तो क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग ही हम स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्वेश्चन फर्स्ट देखते हैं। Start business with cash. Business start किया है विद कैश के साथ। कितना हमने किया है, टू लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड से बिजनेस स्टार्ट किया, तो हम ये एंट्री करके देखते हैं। तो ये जो एंट्री है मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, बाय में कैश आएगा, टू में कैपिटल, यानी कि कैश आ रहा है तो किस में होगी, एफ सिक्स रिसीव वाउचर में होगी। तो यहाँ पे टू दे रखा है तो यहाँ पे टू में क्या आ जाएगा, कैपिटल। कैपिटल में अमाउंट कितनी डालेंगे, टू लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, और बाय में क्या आ जाएगा, कैश। कैश की भी अमाउंट कितनी डालेंगे, two lakh seventy five thousand. Okay, next आपको क्या करना है, एंटर करके एक्सेप्ट करा देना। यहाँ पे नरेशन आप लिख सकते हो, बिजनेस स्टार्ट किया ना तो स्टार्टेड बिजनेस। ओके, यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, बिजनेस स्टार्ट किया है।
तो बिजनेस स्टार्ट की हम यहाँ पे एंट्री लिख सकते हैं, बिजनेस फॉर कैश। अब इसको क्या करा लेंगे, एक्सेप्ट करा देंगे। एंटर एंटर करके क्या हो जाती है, एंट्री एक्सेप्ट हो जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूजा ने स्टार्ट किया है बिजनेस विद कैश के साथ। ओके, कितना कैश उसने जो बिजनेस स्टार्ट किया है, ट्वेल्व थाउजेंड यानी कि बारह हजार रुपए का बिजनेस स्टार्ट किया है। And took a bank loan, उसने बैंक लोन लिया है, कितना, पाँच हजार रुपए का लोन लिया। तो जो पूजा ने बिजनेस स्टार्ट किया तो टू में क्या आ जाएगा बिजनेस के लिए कैपिटल, और बाय में क्या आ जाएगा कैश। अब लोन की बात आती है, लोन कहाँ लेंगे, लिया है ना, तो टू में ही लोन रहेगा। फिर कैश हमारा टोटल जो भी बनेगा वो हम चेक करते हैं एंट्री में। ओके, तो यहाँ पे आप सबसे पहले टू में क्या आ जाएगा, यहाँ पे कैपिटल, कैपिटल में उसने कितना लगाया, बारह हजार रुपये। फिर यहाँ पे बाई के जगह यहाँ पे टू कर दो, टू में उसने बैंक से लोन लिया है कितना, पाँच हजार रुपये। ओके, पाँच हजार रुपये का उसने लोन लिया, फिर उसको कैश रिसीव कितना हुआ, सत्रह हजार रुपये। इसी तरीके से एंट्री आपकी कंप्लीट हो जाएगी कि जो आपका लोन भी है वो टू में आएगा और जो कैपिटल है वो भी आपकी टू में ही आएगी। चलिए नेक्स्ट एंट्री पे बात करते हैं। यहाँ पे अब आता है अमित ने स्टार्ट किया है business with cash one lakh rupee, machine उसने ली है साथ ही साथ पाँच हजार रुपए की। Take a loan for a Ram, उसने राम से जो लोन लिया है वो कितना लिया है, दस हजार रुपये। तो ये एंट्री कैसे करेंगे, थियोरेटिकल बेस में अच्छे से आपको क्लियर करा चुके हैं, प्रैक्टिकल इसको कैसे करना है वो हम देखते हैं। ये जो एंट्री है वो आपकी किस में होगी, जनरल वाउचर में। क्यों? क्योंकि कैश आ तो रहा है पर कैश के साथ मशीन भी है, तो बाय में अगर दोनों टाइम में अगर कैश आ रहा होता, पहली बात तो कैश एक ही बार लेते हैं तो वो आपका रिसीव में हो जाती है, लेकिन अब ये किस में होगी, जर्नल में होगी। तो एफ सिक्स प्रेस किया, बाय में आ जाएगा कैश, यहाँ पे कैश ले लेते हैं हम कितना, one lakh ten thousand rupees. Okay, एक लाख दस हज़ार रुपये। यहाँ पे मैंने एक लाख दस हज़ार रुपये लिख दिए हैं। अब नेक्स्ट एंट्री करते हैं यहाँ पे बाय की ही। बाय में मशीन उसने खरीदी है कितने की, पाँच हज़ार रुपये की, तो यहाँ पे पाँच हज़ार ले लेते हैं। अब टू में आ जाएगा यहाँ पे पहले कैपिटल, फिर जो लोन लिया है उसने वो आ जाएगा। कैपिटल का कितना है, अब बिजनेस जब स्टार्ट किया था उसने साथ ही साथ मशीन भी ली थी, तो वही है एक लाख पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे आ जाएगा, फाइव थाउजेंड। ओके, अब यहाँ पे टू में राम लोन कितना हो गया, दस हजार रुपये, जो राम से उसने लोन लिया था। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हो रही होगी। फिर से मैं रिपीट कर दूं, बाय में कैश एक लाख दस हजार रुपये, मशीन खरीदी है और उसके पास जो मशीन आई है वो पाँच हज़ार की है। कैपिटल बिजनेस स्टार्ट किया एक लाख पाँच हज़ार रुपये का, क्यों? क्योंकि उसने बिजनेस के साथ मशीन खरीदी और जो राम से लोन लिया है वो दस हज़ार का, तो उसके पास जो कैश टोटल कितना आया, एक लाख दस हज़ार रुपये। अब इसको एक्सेप्ट कराते हैं, नेक्स्ट एंट्री पे बात करते हैं। नेक्स्ट एंट्री हम देखते हैं कौन सी है। यहाँ पे इसको बता रखा है entry four number, cash withdraw for personal use. Cash withdraw क्या है, पर्सनल यूज। पर्सनल यूज को अकाउंट में क्या बोलते हैं, ड्राइंग बोलते हैं। ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ।
अब इन्होंने क्या किया, विड्रॉ तो किया है पर क्या कर लिया, यूज कर लिया कैश। तो वही है, बाय में ड्राइंग आ जाएगा, टू में कैपिटल आ जाएगा। तो वही है, इसको एंट्री को करके देखते हैं। अब बाय ड्राइंग टू कैश, यानी कि कैश जा रहा है तो कौन से वाउचर्स में होगी, पेमेंट में होगी, एफ फाइव। ओके, मैंने यहाँ पे एफ फाइव प्रेस किया। बाय में क्या ले लेते हैं, ड्राइंग ले लेते हैं। ड्राइंग कितने का इन्होंने खर्चा किया, पर्सनल खर्चा पच्चीस हजार रुपए का, और टू में क्या आ जाएगा, कैश। और नरेशन आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, वरना एंटर एंटर करके ये मैंने क्या करा दिया, एक्सेप्ट करा दिया एंट्री। अब यहाँ पे जो और भी एंट्रीज दे रखी हैं, देखते हैं कौन कौन सी एंट्री दे रखी है। Commission paid, rent paid, salary receive, goods purchase, इन एंट्रीज के बारे में हम आगे डिस्कशन करेंगे, पर अभी नहीं, क्योंकि हमने इसको अभी आपका कॉन्ट्रा वाउचर्स परचेस या सेल्स वाउचर्स के बारे में अभी नहीं बताया है एंट्रीज के थ्रू। तो वही हम आगे बात करेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for watching this video, have a nice day. और कोई भी डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट में पूछिएगा। हाँ, कोई भी एंट्री आपको पूछनी हो, हो जाता है कि हमारे पास अलग-अलग तरीके की एंट्रीज होती हैं तो हमें पता नहीं होते कि इसको कैसे करेंगे, थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वरना Contact Us का मेरा डिस्क्रिप्शन में फॉर्म होता है, वहाँ पे आप फिल करके मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। ओके।